अब जब पेपर सबका खत्म हो गया है, आज एक तारीख वालों का भी पेपर खत्म हो गया, तो कहीं ना कहीं अब बच्चा सोच रहा है मैं क्या करूं। इसके ऊपर मैंने आज मॉर्निंग में एक सेशन लिया था, प्लीज उसको जाके जरूर देखें। बट अब मौका आ गया है restart करने का। Yes, whatever has happened has happened. Now we need to restart for the next particular target of your life. It could be JEE Mains April, it could be JEE Advanced, it could be your regional entrance exam, boards, whatever it is. But we need to pick ourselves up and we need to restart. अच्छा, restart में मैं इस वीडियो को बहुत छोटा रखने वाला हूं, पर आप लोगों का बहुत ज्यादा शायद फायदा हो सकता है। कैसे, उसको समझिएगा। पहली बात, जिन बच्चों का आज या कल पेपर था, they can afford a day break. देखिए, जब भी आप नई शुरुआत करते हैं तो मेंटल पीस होना बहुत जरूरी है। एक दिन का पीस जरूर लीजिए। और मैंने इस पूरी जो आप वीडियो देख रहे हैं उसका शीर्षक रखा restart from very very important movie called Twelfth Fail. तो अगर आप लोगों ने एंजॉय करना है, आप कोई मूवी देखने का प्लान कर रहे हैं एंजॉय करने के लिए आज रात को या कल, I would recommend, जबकि मैं देखो बड़ा सीरियस टीचर हूं, कुछ इधर उधर की कभी रिकमेंडेशन नहीं देता हूं, I would want आप देखें ट्वेल्थ फेल मूवी और उसे समझें कि भाई साहब डिफिकल्ट परिस्थितियां हमेशा आती रहती हैं लाइफ में, आपको हमेशा काम करते रहना है जिसके लिए आप बने हैं। बहुत अच्छी मूवी बनाई है, हमारे पास ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं लाइफ में आसपास अगर आप देखना चाहें, पर कई कई बार वो दिखते नहीं है और शायद मूवीज वही काम करती हैं, हमें वो दिखा देती हैं जो शायद हम लोग इधर उधर नहीं देख पा रहे अपने आसपास। तो उसमें भी यही दिखाया है कि that every time you will fail, but every time the word they have used is restart. तो restart करना है, ठीक है, चाहे कुछ भी हो जाए, करना तो है ही, है ना। और लाइफ तो हमेशा ही चैलेंजेस थ्रो करती रहेगी, whatever it might be. Now to help you further in this, मैं आपको तीन चैलेंजेस प्रेजेंट कर रहा हूं। तीन चैलेंजेस बच्चों, ठीक है। मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है तुम्हें कि तुम वो करोगे या नहीं। पहला चैलेंज है, हम अब से डेली दस घंटा पढ़ाई करेंगे। टेन आवर्स टू मिनिमम है, मतलब दस घंटा, ठीक है। आप उसमें कैसे पढ़ाई करते हैं वो मेरी वीडियो देख लीजिए, what to do next में, उस हिसाब से अपनी अरेंजमेंट कर लीजिए। सेकंड, हम क्वेश्चन सॉल्विंग जरूर करेंगे, सौ क्वेश्चन बनाएंगे दिन के डेली। सौ क्वेश्चन कई बार डिफिकल्ट हो जाता है, पर हाँ, हमारा एक, एक होता है ना अंदर से इनपुट कि हमें क्वेश्चन सॉल्विंग के ऊपर अपने आप को जोर डालना है, वो हम जरूर करेंगे। और तीसरा काम जो आप करेंगे, आप जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके मॉक देने की कोशिश करेंगे, जिससे मैं उसकी ट्यूनिंग में सेट हो जाऊं। भाई तीन घंटे में मुझे कितनी स्पीड रखनी है, किस टाइप के क्वेश्चन मेरे को एक्सपेक्ट करने चाहिए, वो मैं ट्यून हो जाऊं, जिससे फाइनल डे मुझे झटका ना महसूस हो।
अब इसमें इन तीनों चीजों में मैं आपको मदद करने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट गाइड के तरीके से इंपॉर्टेंट बा-, बात बता रहा हूं। अब से आप लोग एक काम कर सकते हैं, एक काम बताऊं क्या, जैसे कि आप अगर हम बात करें बच्चों जी, पूछे कोई यार कितने दिन बचे हैं जेई पे, तो मैं मार्क्स ऐप खोलता हूं, मार्क्स ऐप पे एक विजेट फीचर है, तो मैंने वहां पर अप्लाई करा, मेरा 3 अप्रैल को अगला पेपर है, तो मुझे दिखा रहा है 61 डेज लेफ्ट। आपके पास 61 डेज है। कल को अगर हम मा-, डे 1 मान लें तो 60 दिन बचेंगे। अब से आप ये हम लोगों को, हमारे जो टेस्ट सीरीज के बच्चे हैं कुछ, उन्होंने करना शुरू करा है कि वो मुझे दिन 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 प्रतिदिन अपना इंफॉर्मेशन भेजते हैं कि आज उन्होंने क्या करा या क्या गलती करी और क्या नहीं, without even expecting my reply. मैं रिप्लाई भी नहीं कर रहा हूं, बट वो मुझे भेजे जा रहे हैं, जिससे उनके ऊपर एक मेंटल प्रेशर या फिर मेंटल रिलैक्सेशन भी कह सकते हो कि मैंने जितना करा है मैंने किसी को तो कन्वे करा, सही या गलत। तो अब से कल से हम डे 1 मानते हैं कि डे 1 है, और डे 1 में आपने क्या करा वो प्रक्रिया सोने से पहले मुझे ईमेल करेंगे info at the rate mathongo dot com पे, और उसकी थ्रेड में, उसी के रिप्लाई में हर रोज day 1, day 2, day 3 up till day 60 क्या करा मुझे बताते चलिए। रिप्लाई एक्सपेक्ट मत करना, क्योंकि इतना टाइम नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का भर देंगे वो लोग ईमेल, हमें पता है ये बात, they will flood it like anything. But whenever we get time and we see that we could add value to it, we'll try to, but don't expect. इसका उद्देश्य बहुत सिंपल है, हमें चाहिए कि आप बताएं किसी को कि आपके साथ क्या हो रहा है। बताना is not important, it is more important that you yourself understand that what happened with you in the entire day. आपको दिखेगा स्पष्ट, सोचने पे कई बार पता नहीं चलता है। जब हम लिखते हैं ना किसी चीज को तो ज्यादा क्लैरिफिकेशन आती है। हमें लिखो यार, हमें लिखो, हमें बताओ क्या हो रहा है। हमारी कोशिश तो रहेगी कि हम कुछ बच्चों को रिप्लाई जरूर कर पाएं, ठीक है, जितना भी टाइम मिलता है हमें दिन में, बट आप भेजना मत करिएगा बंद info at the rate mathongo dot com पे। कल से restart करें, कहां पर? डे 1 टुमारो, ठीक है। जिन बच्चों का डे 1 परसों से करना चाह रहे हैं वो परसों से कर लो अपना डे 1, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप डे ब्रेक लीजिए, थोड़ा सा एनर्जाइज करिए अपने आप को, रिजुविनेट करिए and come back with full force, full attention to the next 60 odd days that you have. So day 1 starts tomorrow for many of you, and I am waiting for your email what you did in that particular day. और आज एक अच्छा काम करें, मैं बताता हूं, अ, थोड़ी तो बात इधर उधर की कर सकते हैं क्योंकि अभी तुम्हारा एकदम से पढ़ाई का शायद माहौल नहीं है।
जब आप कॉलेज में जाएंगे ना बच्चों, एज्यूम करो आप आईआईटी पहुंच गए, ठीक है, एनआईटी पहुंच गए, टॉप, अपने टॉप स्टेट इंजीनियरिंग कॉलेज में बैठे हैं। जब प्लेसमेंट होती है ना, तो प्लेसमेंट में कई कई बार कई कॉलेजेस ये टर्मिनोलॉजी फॉलो करते हैं, डे जीरो ऑफ प्लेसमेंट, मतलब पहले दिन को डे जीरो बोल देते हैं, छोटा सा जो पीरियड होता है। आज वो मान लें डे जीरो, तो आज डे जीरो में सोने से पहले मुझे ईमेल करो, क्या गलतियां रही और क्या इंप्रूव करोगे। Day zero, let's start with day zero, not even day one, let's start with day zero. What mistakes you made and what will you improve in next 60 odd days, or let's say next 90 or 120, whatever days we have for JEE Mains, JEE Advanced, BITSAT, whatever your target is. करें डे जीरो शुरू, श्री गणेश, जय श्री राम, भगवान का नाम लेके काम शुरू करें, है ना। तो करते हैं आज मैं डे जीरो पे ज्यादा से ज्यादा बच्चों का इंटरेक्शन चाहूंगा। और डे वन, डे टू, आप कई कई बार क्या होता है, हम मोमेंटम रोक देते हैं कि सर रिप्लाई नहीं आ रहा, फायदा भी हो रहा है, मैं पढ़ता सबका हूं, कई कई बार मुझे रिप्लाई करने के लिए टाइम नहीं मिलता है, पर आई विल मेक श्योर मैं पढ़ूं जरूर। अगर आप सही टोन में जा रहे हो तो मैं शायद रिप्लाई नहीं करूंगा, ठीक है। और कई कई बार सब बच्चे सही टोन में ही जा रहे होते हैं, पता नहीं वो रास्ते में आखिर में आके एकदम से भटक जाते हैं। तो अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि नहीं जी अनूप सर रिप्लाई करेंगे मैं तभी डालूंगा, तो यार मत करना, तो 60 दिन गाड़ी नहीं चल पाएगी। हमें चाहिए आप 60 दिन ये, ये एक्सपेक्ट मत करो कि मैं आपकी हेल्प कर रहा हूं, आप अपनी आप की हेल्प कर रहे हो by committing to it, to a schedule, by committing to accepting your mistake, by committing to accept what you did the entire day. आप एक्सेप्ट करोगे कि मैंने पूरा दिन क्या करा, जब लिखोगे ना तो दिखेगा भाई साहब मैंने पूरा दिन कहां उड़ा दिया, क्या कर दिया मैंने पूरा दिन ऐसा। And coming back to the last first 3 points, 10 to 12 hours self study, 100 plus questions every day, and mock frequency starting में once a week. इन तीन चीजों का आप उसके अलावा कुछ भी करो यार, किसी का कोर्स ज्वाइन करो या ना करो, कहीं से भी पढ़ो, कोई फर्क नहीं पड़ता हमें, ये तीन चीजें हमें करनी है, ठीक है जी। So let's start with day 0, let's restart, let's go for whatever energy we have left for the next 60, 80, 90, 100, 120, whatever your target is. Let's restart. God bless, keep working hard, क्योंकि हमें क्या करना है, पेपर फोड़ना है।